उत्तर प्रदेश में पिछले तीन वर्षों से वैश्विक महामारी कोरोना के कारण सेना भर्ती नहीं हो पाई है, जिस कारण हजारों लाखों युवाओं का भविष्य बर्बाद हो रहा है। कोरोना के कारण छात्रों के भी दो वर्ष बर्बाद हो गए, उसमें अठारह वर्ष से इक्कीस वर्ष के छात्रों की भर्ती की आयु भी निकल गई है। इसी को लेकर छात्रों ने धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया है। दरअसल मुजफ्फरनगर में रालोद छात्र सभा मांग करती है कि जनपद में जल्द से जल्द सेना भर्ती कराई जाए एवं छात्रों को भर्ती की उम्र में छूट प्रदान की जाए, जिससे कि जो छात्र के दो वर्ष कोरोना महामारी में बर्बाद हुए हैं उसकी भरपाई की जा सके। दिल्ली स्थित मुखर्जी नगर में एस एस सी और एल डी सी के छात्रों का जो धरना प्रदर्शन चल रहा है उसे रालोद छात्र सभा पूर्ण समर्थन करता है। उनका कहना है कि कोरोना महामारी के कारण जब हर वर्ग को छूट मिल रही है तो उन छात्रों को भी एक अन्य अवसर मिलना चाहिए। उनकी जो भी मांगे हैं इस मामले पर संज्ञान लेकर उचित कार्यवाही करें। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो रालोद छात्र सभा सड़कों पर उतरकर उग्र आंदोलन करेंगे।
आज हमारा मुद्दा यह है, जो भारतीय सेना है पिछले तीन चार साल से वो भर्ती बिल्कुल रुकी हुई है। कोरोना काल के दौरान इन्होंने कोई भर्ती नहीं निकाल ली। जो युवा है वो सड़क के तोड़ते घूम रहे, पिछले चार साल से कड़ी मेहनत कर रहे, देश की रक्षा करना चाह रहे भर्ती होने के बाद।
उम्र लिकड़ेगी जी।
और हमारे साथ में ये सेना की जो तैयारी कर रहे हैं, हमारे साथ छात्र हैं, वो तैयारी कर रहे हैं, लेकिन उनकी अब जो कोरोना काल के समय इनकी अट्ठारह से इक्कीस वर्ष की आयु थी, अब वो एज निकल गई इनकी। अब हमारी ये मांग है कि जो कोरोना काल के समय इनकी एज थी उसमें दो साल की रिलैक्सेशन इन्हें, एज रिलैक्सेशन इन्हें सरकार द्वारा दिया जाए, जो अभी फार्म निकलेंगे उनमें। बस हमारी ये मांग है। और जो मुखर्जी नगर में टू अटैम्प्ट को लेकर पेपर के वो धरना चल रहा, हम उनका पूर्ण रूप से समर्थन करते हैं। और आज इसके ज्ञापन के माध्यम से हमने वो राष्ट्रपति महामहिम जी को अपना ज्ञापन भेजा डी एम साहब के माध्यम से। और हमारी मांग हमारी ये मांग है जल्दी से पूरी करें, नहीं तो छात्र उग्र आंदोलन करेंगे, सड़क जाम करेंगे। जिले में हालात जिले में अगर हालात बिगड़ते हैं इस चीज़ को लेकर तो जिम्मेदार जिले का प्रशासन होगा।
धरना धरेंगे जी फिर कचहरी में बैठे रहे हम हर टाइम।